है काक्षा आठ के सभी प्यार विजारत्यों का आज के से विडियो में हार्दिक्स स्वागत और अभिनंदन इस वीडियो में बात करेंगे एन-म्ज परिक्षा दोजार पच्छिस कज़े पर होगा 24-25 जो आपके दो जार पच्छिस में जनवरे में पर होगा उसके लिए इस चुनी पूरा फाइदा मिलेगा इस वीडियो में अपने आप के दोएमाग में होगा एक आपके में लगाएटे के नबब किशन होंगे एक आपके किताब के गणीत विज्ञान समाजी के और इनके 90 प्रस्ण होंगे तो सेट में आपके 90 प्रस्ण पुछे जाएंगे जिसमें 35 प्रस्ण आपके साइन्स क्या होंगे और 35 प्रस्ण आपके सोशल साइन्स क्या होंगे यानकी समाजी विज्ञान के और 20 प्रस मिलेगा अगर आप टेस्ट देना चाहते हैं तो आप टेस्ट भी दे सकते हैं एप के उपर जाएके और अपना वाटसअप ग्रूप इसको जोएन के लेना साथ ही आपके हापेर लेगी जो पैपर सौंगे उनकी पूरी तयारी आपको यह पर करवाई जा रही है तो इसके लि सब्सक्राइब करके रखें तो फिलाल इस वीडियो में अपना आपके विज्ञान के जो 35 प्रस्ट आएंगे साइंस के जो आपके 35 प्रस्ट आने वाले हैं वो आपके कैसे प्रस्ट आएंगे इसके आपके डिसक्स करने वाले हैं अगर आप यह वीडियो अंत तक देखें और NMMS परिक्षा की भी आपको प्लेलेश्ट चेक कर लेनी है तो आईए पहला प्रस्न देखते हैं पहला प्रस्न यह है कि कारी करने की ख्षमता को क्या कहते हैं कारी करने की ख्षमता को सक्ति केते बल केते चाल केते या फिर उर्जा केते हैं तो कारी करने की ख्षमता को क्य क्यों होता हैं नूट्रन होता हैं ठीक है सकति कंतRI क्या होता हैं वार्ट नित्सपावर बराबर maga कितना one होता है कामेंट करके बतरा है लेक्ट क्यूशान हैं उंहें से कौन अगला प्रस्ता है कोई व्यक्ति आर त्रीजा की वर्ताकार मार्ग पर चलते हुए आदे वरत का रास्ता ताय करता है तो व्यक्ति का विस्तापन बताना है यह मानलू पूरा वरत है यह पूरा वरत है इस पे चलता हुआ व्यक्ति मानलू A से लगा कि यह वला रास्ता इसमे तो A से B के भी इसके सीधी दूरी इसके व्यास के बराबर है क्या है इसके व्यास के बराबर और व्यास जो होता है वो त्रीजा का दो गुना होता है व्यास बराबर दो इंटू त्रीजा क्योंकि इसकी त्रीजा कितनी R है तो व्यास बराबर 2R इसका अंसर हो जाएगा ठीक है 2R इसका correct अंसर होगा ठीक है और 2R ये पूरी परिदी अगरे बात करें एक चक्र पूरा लगा देता तो इसका जो दूरी है वो 2R होती ठीक है लेकिन ये आदा चक्र लगा है तो इसका विश्तापनिया पे 2R होगा अग पास्कल किसका मात्रक है तो पास्कल ये दाब का मात्रक है पास्कल किसका मात्रक होता है दाब का मात्रक होता है अगला प्रसन आपकी किसी गतिसील वस्तु की दूरी विश्तापन में क्या समद होता है तो गतिसील वस्तु की जो केवल दूरी है केवल दूरी है उसका विश आवरतकाल कहते हैं आवरतकाल लगे समय को कहा जाता है एक कमपन करने में जितना समय लगता है उसको पर आवरतकाल कहते हैं टाइम पीरिड कहा जाता है जबकि आवरती जो किये गए कमपनों एक सेकंड में किये गए और कमपनों की जो संक्या उसको पर आवरती कहते हैं आवर तरी ते चालग किसे बनाय जता है तो तरी चालग जो दातु वती होते हैं तारे शुर्ग चमकता है यह पूस्तक कर देंगे अगला प्रस्ता है क्यूश्य नूंबर 99 शम्तल दर्पन पर अभी लंबत प्रकास की किरण के लिए आपतन कोन ते था प्रावरतन कोन के समंद क्या होता है तो यह सम्तल दर पर ने और इसका यह अबिलम होता है अबिलम के उपर कोई मानलो प्रकास की किरन आएगी तो वो अब आपतन कोन होता क्या है अबिलम के साथ जो कोन बनाती आपतित किरन उसको अपन यह आपतन है उत्amm ही परावरतन कोई लोगा क्कि प्रावरतन का नियम यह है Wellam Hai 1922 नाय होता है आपपन कों और प्रावरतन कोंप हमेश्रां बड़ाबर होते हैं तो इसमें अभीलंब कर आप चोंट होई तो इसका बिजरों吸़ाए लेगा अई बराबर यार परावर जीरो होगा लेकिन प्रस्थ ऐसे आ जाता है कि आप तन कौन का मान मालो 30 दिग्री और तुमसे पुझता ही परावर तन कौन कितना होता है होगा इसके लिए तो वह भी कितना होगा 30 डिग्री ही होगा एक क्यूशन मैं आप से पूचता हूं कि दर्पन से याद आए क आपके जो गाड़ी की जो साइड ग्लास होती है गाड़ी की साइड ग्लास में कौन सा दरपन होता है और एक गाड़ी की हेड लाइट में कौन सा दरपन होता है ठीक है दोनों आपको कमेंड करके बताना है दरपन जो मीरर होता है उसके आरपार भी नहीं देख सकते हैं दातों की चादर के आरपार भी नहीं देख सकते हैं लेकिन जो साप काच होता है स्वच काच जिसके अपना आरपार देख सकते हैं आपने देखा होगा स्वच काच आपके जो प्रिंसिपल सहर है उनकी टेबल प और नहीं ज़ेख सकते हैं है अगला प्रस्तिन अमानों सरीरorden कर सामय तब कितना होता है तो अगर डिग्री सेल्सिस में बात करें तो 70 की सैल्सिस हो गा और वारिन आइड में बात करें तो 98.6 डिगरी फारी नेड fragen होगा तो यह दो ठीके अगर ये सेल्सिस होता तो पनेस्कों करते हैं ये फटारी जगह पहें उसकी औप्षिण होगा अच्छा जो टाप मापस हते हैं को हरका अगाला प्रस्न है इंद दूंस के रनों का मध्यानवन कौन सा होता हैं तो इसके Bos like değildi कभ venue göster have her कर अगर पो अगला प्रसमे निकरसी दोस्तो को दूर करने के लिए परतिविम अच्छा नीकर क किस्टिति में दूर स्थी दवस्तों का परतिवीμ बनता है so today sait है निकड़ दूर करना है तो कौनसा लैंस काम में लिए यदाथ हैं उसके लिए आपको याद रखना जै लिए इसको निकटव凸 मायोपिया कहते हैं ठीक है इसके लिए अवतल लेंस काम में लेते हैं कौन सा लेंस काम में लेते हैं जबकि दूर दर्शी दोस के लिए उतल लेंस काम में लेते हैं निकट दर्शी दोस में पास की उसके बड़या दिखती हैं दूर के उसको साफ नहीं दिखती हैं तो उसको आपके दूर दरशी दोस नेक्स्य नि में से कुंसा उर्जा का नभी uży है नभी यह तो यह नहीं ना यह आता है यह परमप्रागत यह लकड़ी है और डिजल है प्रम प्रागत उर्जा के स्रों होते हैं आपको जिवास में इंदन का नाम कमेंड करके बताना है कि जिवास में इंदन कौन कौन से होते हैं ठीक किनी दो जिवास में इंदन का नाम आपको कमेंड करके बताना है साथ ही आपको एक LPG का पूरा नाम LPG का और एक आपको CNG का पुरणाम बता देना है नेक्स्ट कुशन है रासानी गुर्जा को विद्यूत गुर्जा में रुपान्तित करने वाले युक्ति कौन सी है विद्यूत मोटर देखो विद्यूत मोटर जे होती है वो यांत्री गुर्जा को विद्यू तूर्जा में बदलती है जनरेटर जो होता है वो विद्यू तूर्जा को यांत्री गुर्जा में बदलती है यह विद्यू तूर्जा को यांत्री गुर्जा में बदलती है यह विद्यू तूर्जा को यांत्री गुर्जा में बदलती नेक्स्ट आपके क्रोमियम ऑक्साइड मिलाने पर जो निर्मित काच है वो कौन सा होता है तो वह हरे रंग का हो जाता है रासानी उर्जा को विदित उर्जा में बदलने का युक्ति है वह आपके विदित सेल हो जाएगी कई सारे सेल मिलकर क्या बना देते हैं बैटरी बना प्रत्यावर्ती परियोतन क्या होता है तो प्रत्यावर्ती परियोतन इसको जो रिवर्सेबल होता है वो बहुतिक परियोतन को रिवर्सेबल जो उतकरमनी परियोतन कहते हैं ठीक है यह एक आवस्ता से दूसरे उस्ता में वापस परियोतन हो जाता है तो इसको परत्यावर वो लेड का आयस्क होता है गेलेना आपको कमेंड करके बताना है कि जो बॉक्साइट है बॉक्साइट वो किसका आयस्क है बॉक्साइट किसका आयस्क है परियोगसला थर्मामेटर का अदो बिंदू क्या होता है तो लोवर जो पॉइंट होता है परियोगसला थर्मामेटर का वो 32 डिग्री फारेनाइट होता है जिरो डिग्री सेलसियस के दो या 32 डिग्री फारेनाइट होता है अगला प्रस्थ नहीं पदार्थ की सुक्संतम इकाई क्या करते हैं तो पदार्थ की जो सुक्संतम इकाई है उसको क्या करते हैं एटम कहा जाता है परमाणू कहा जाता है अगला प्रस्त नहीं कपाज की खेते की लिए उप्यूक तापमान के हैं तो 21 डिग्री से 27 डिग्री से इसका तापमान होना चाहिए अगला प्रस्त नहीं बेडों के रेशों की चिकनाई दूल गर्थ निकालने की प्रकरिया को क्या कहते हैं इसको अभी मारजन का जाता है नैक्स्ट है एचियल और नवएच की अभीख्री करवाइंगे तो ये एक्स बनेगा और एक्स के साथ में जल और उसमा निकलती है तो ये एक्स क्या है तो यहाँ पर एचियल तो एक अमल है और ये एन्वएच ख्षार है अमल और शार मिलकर लवन बनाते हैं और जल बनाते हैं इसको उदासीनी करण के बिग्रिया कहते हैं इसको क्या करते हैं उदासीनी करण के बिग्रिया का जाता है यह X होगा वो लवन होगा एने और सियल तो एने सियल इसका अंसर हो जाएगा एने सियल यह नमक का रासानी सु से डिन प्रसफितर आपको कमेंड करके बताना है अगला प्रस्सन में पॉत्षिंज में बच्रों रेत मिलकर क्या बटाता है तो इसको फ्रिंट रड清 Vert कांच बनता है। नेक्स्ट है जल में गुलंचील विटामिन तो दो प्रकार दो विटामिन ऐसे हैं जो जल में गुल जाते हैं B C B और C जल में गुल जाते हैं जबकि A D A D E और K ये चार विटामिन वो वसा में गुल जाते हैं ठीक है विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है हरे पोदे दूरा बोजन बनाने की प्रक्रीय क्या रहती है तो इसको यह पन फोटो संथेसिस कहा जाजता है प्रकास Censuration की बिग्रिया कहते है लार में पाए जाने वाला एंजाइम क्या कहला है तोईलिन कहा जाता है क्या क्या किए मौस हो गया इनके कोई पूस्प नहीं आते हैं मानों में कुल कितने हड़ियां होती हैं तो मानों में कुल हड़ियां जो होती हूँ 206 होती हैं आपको कमेंट करके बताना है कि एक मच्छर के मुव में कितने दात होते हैं एक मच्छर के मुव में कितने दात होते हैं अगला प को सिकिए मचली जो हैं आपका मचली आपके बहु को सिकिए जनतु है इसके लावा मचली में बाहिये जनन पाय जाता है मचली में बाहिये जनन पाय जाता है मचली के लावा मेंडग में भी बाहिये जनन पाय जाता है और स्टार फिस में भी आपके बाहिये जनन पाय जाता है अगला प्रसने 124 नमबर पोदो में इसेचन के पश्चाथ अंडा से विक्सित होकर क्या बनता है तो ये फल बनाता है अच्छा आप बताना कमेंट करके कि फलो का राजा किसको कहा जाता है फलो का राजा किसे कहा जाता है एकोसी की जीव का उधारन नहीं है तो इसमें से जो अमीबा, पेरामेशियम, यूगलीन, एकोसी की है केचवा जो है वो एकोसी के जीव नहीं है तो केचवा एकोसी के जीव नहीं होता है आपको बताना है एक क्यूशन और कि किसान मित्र किस जीव को कहा जाता है किसान मित्र कौन से जीव को किसान मित्र कहा जाता है तो ये थ किस वेद में मिलता है एलोरा की किरास मंदिर का निर्मान किस ने करवाय था यह सबी जो परस्त है वह आपके सामाजी के कुछिन सब्सक्राइब करें तो इसके लिए आप चैनल को अभी से सब्सक्राइब करके ताकि आपको जो पेपर होगा बहुत शानदार होगा और आपको 48,000 रुपी की चात्रों रुटी मिलेंगी तो वीडियो यहां तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अपने सबी दोस् सेक्शन में लिखके ज़रूर बताएं तो जल्दी मिलेंगे आपको अगले वीडियो में तब तक जैहिन जैबारत अच्छा एक और आपसके लिए इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को भी बताना है जो एन एमेंस परिक्षे की तैयरी करने ताकि उनको भी इसके बार मे में तब तक जैहिन जैबारत